इस वीडियो में हम लोगों ने कुछ फंक्शन किये थे जो हमारा 6 practical था वो हम लोगों ने किया था इस वीडियो में हम लोग रिकर्शन करने वाले हैं, so we'll do some recursive functions, तो पहला program जो है, वो है, write a program to find the factorial of a number using recursive function, अब देखो हमें factorial निकालना तो आता है, ठीक है, but यहां पर हम लोगों को factorial normal तरीकेश नहीं निकालना है, हमें recursion यूज करना है, तो बिचिकलिए recursion किया है, recursion मतलब calling a function within the same function, मान लीजिए कि अगर कोई function है, तो मैं उस function के अंदर वापस ते उस function को call कर सकता हूं, तो यह recursion है, and I strongly suggest कि अगर आपको recursion अच्छे थे समझना हो, तो आप लोग मुवी आई थी Inception, वो Dreams वाली, तो अगर आपने वो मुवी देखी है, तो शायद आप लोग बहुत जली समझ आओ गई है, तो यह starting का तो आपको पता ही है, बोरिंग, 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 scanf करके, एक n करके number ले लेंगे जिसका factorial हम लोग को निकालना होगा, तो that will be the n, और fact will be the value, जो factorial के हमारी value होगी, अब आपको पता है, लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था, किस तरीके से हम लोग function की return value किसी बहार के variable को assign कर सकते हैं, तो हम लोगों ने यहाँ पर वही किया हुआ है, fact के जो variable है, जिसमें हमारा answer store होगा, उसको हम लोग ने value देदी है, multiply n की और n का parameter हम लोगों ने pass कर दिया है, और यहाँ पर multiply का function हम लोग देख लेते हैं, तो क्या लिखा हुआ है, int multiply, ठीक है, यह हमारा function है, multiply का, इसमें सबसे पहले एक number पास होगा जो होगा, अब now if n is more than or equal to 1, यानि कि basically if n is more than 0, ठीक है, तो if n is more than 0, more than equal to 1 लिख सकते हो, not equal to 0 लिख सकते हो, जो लिखना हो लिख सकते हो, यहाँ पर मैं more than 0 लिख देता हूँ, if n is more than 0, return n into multiply n minus 1, अच्छा अब यहाँ पर देखो बहुत ज्यानते हैं, यहाँ पर हो क्या रहा है exactly, तो वो multiply कर रहा है n को, n is 3, तो 3 into n minus 1, वापस से अपने आपको call कर रहा है यह function, यह function अपने आपको यहाँ पर call कर रहा है, और उसके इतर जो value pass कर रहा है, वो n minus 1 किये, तो यानि कि 3 था, अब 2 pass कर रहा है, तो जब यह 2 pass करेगा, वापस से जब यह 1 हो जाएगा, यह 3rd time यह function run करेगा, तो उसके बाद 1 minus 1 0 हो जाएगा, तो if this is 0, then returns 1, तो ultimately यह 4 बार यह function एक के अंदर, एक के अंदर, एक के अंदर, एक के अंदर run हुआ, सबसे पहले starting में run हुआ 3 वाला, ठीक है, जिरो वाले से value i 1, ठीक है, बेकर जिरो का factorial 1 होता है, यहां पर हम लोगों ने return 1 का दिया, तो जिरो वाला function run हुआ, तो उसमें से value i 1, तो that 1 into 2 हो गया, और 1 into 2, 2 होता है, उसमें से value i, वो हो गई 2, and value multiply हो गई 3 वाले के साथ, यानिकि 2, 3 हो 6, तो इस तरीके से यह काम किया, इसको save कर देते हैं, I hope आप लोग यह समझ गया किस तरीके से recursion काम करता है, खुद को call करता है, यह बारबर हम लोग 1 manage करते गए, ताकि जो 3 था वो 2 हो जाए, फिर 2 से 1 हो जाए, अब लेट्स रण इस, and so you can see, कि enter a positive integer 3 कर देते हैं, यह पर 3 का factual 6 है, बिल्कुल सही, हम लोग ने इसके बात किया, कि हम लोग ने इसके बात किया, हम लोग ने इसके बात किया कि हम लोग ने प्रेक्ट को यहां से जो return value मेली हम लोग को ultimately, हम लोग ने दे दिया, असाइन कर तो signal indicate करने के लिए, हम लोग रिटर्न 0 देते हैं, आप लोग को फिलाल यहां पर इसके जरूत नहीं है, but you know, मैं लिखा हुआ यहां है, because actual में जब प्रोग्रमिंग करोगे, आप लोग तो पड़ती है, इसको लिखो नहीं लिखो एक ही बात है, फिलाल के लिए, now, so that was how it was and that was how it was, list फोराँ लिखोड़ा सा, अब इसके बात ज़ेकंड प्रोग्रम पपी कर लेता हूं, and question रेकल ले एक बार, the question is, write a program to find the sum of natural numbers using recursive function, sum of natural numbers, find करना है, natural number क्या हो गया, one से लेके, नमें क्वेसं को यी लिए प्रॉब्स प्रूइंगे अंत लिए करेंगेक लगọn यहां पे प्लन जाल देंगे रख Whitney-Stand यहां पर हम लोगों का फंक्षन है देखो यहां पर सबकुत सेम है बार बार मुझे एक्स्रीण के जरूत नहीं पढ़नी चाहिए नम की हम लोगों ने वैल्यू ले ली और यहां पर हम लोगों ने क्या किया अच्छा फंक्षन है यानि कि 100 अगर मानलो की starting में मैंने 3 लिया है तो it will return 3 plus n minus 1 3 plus 2 हो जाएगा n minus 1 के है 2 तो यह वापस इसमे है 2 और वापस से यह run करेगा which will be equal to 1 और जब यह 0 हो जाएगा तो यह return कर देगा n यानि कि यह 0 return कर देगा 3 plus 2 plus 1 plus 0 हो जाएगा तो इस तरीके से अगर 5 हुआ तो यह 5 plus 4 plus इस तरीके से काम करेगा तो यह बिल्कुल लास्ट वले की तरह है इसमें कुछ और changes नहीं है so that's it और इसके बाद हम लोग ने कहा कि यहाँ पर हम लोगों ने कोई extra variable नहीं create किया हुआ है यहाँ पर हम लोग डिरेक्ली उसको output कर रहे हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यह जो function के यहाँ से अम लोगो return value मिल जाती है यह number मिल जाता है तो अम लोगो पता यह integer number है तो डिरेक्ली हम लोग इसको यहाँ पर डाल सकते हैं तो यहाँ पर हम लोग डिरेक्ली function से भी value extract कर सकते हैं तो यहाँ पर हम लोग डिरेक्ली function से भी value extract कर सकते हैं तो यहाँ रिकर्शन मतलब अपने आप में से खुद को कॉल करना ठीक है? Until a certain condition is met तो यहाँ पता नहीं क्यों रिकर्शन छोड़ देते हैं लास्यर जब हम लोग में था तो हमारे बाच में भी कांफी सारे लोगों रिकर्शन छोड़ देया था बिकस्ट आप लोग नहीं क्या दा हम लोगों है बट इस्ट वांट यहाँ तो नो कि बहुत सिंपल है और यह शुद दो दिस आगे बहुत काम आने वाला है अग्याँ अग्याँ पर देख लिए नेक्ट वीडियो में लोग करेंगे एरे इस विच इस वेरी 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 इंपर्टन टॉपिक विडू आपको वीडियो पसंद आया होगा कुछ भी डावट वो तो नीचे कमेंट सेशन में कमेंट लिखो अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट सब्स्राइब और शेयर तो आप लोग करीद होगे तो अग्याँ श्क्राइब पर नेक्स वीडियो एड़